इन मुशलमन ना को बविस्कार करतो, काम में बढ़न मत जो, और इना बार बजाओ अरे एक सब्त बड़ी पात याँ पचाजार रुपिया को फोन छोड़गा ना दस पीजार को हतियार अपनी जेम मा रख्यागरो नमस्कार मैं मौम्मद फेसल और आप देख रहे हैं जन्हितावाज आज मैं आपके लिए वो सारी बड़ी खबरे लाया हूँ जो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है और गोदी मीडिया ने जिनको छिपा दिया है जी हाँ खासकर दलितो पिछडो आदिवासी और मुसल्मानों के लिए ये खबरे बहुत जरूरी है इन खबरों को मीडिया में जगे नहीं मिलती है जबकि वो लोग लगातार मुसल्मानों के और आदिवासी दलितों के खिलाब प्रोपगेंड़ा फिलाते हैं देखिए सबसे पहली खबर हरियाना की हरियाना के माने सर में रविवार को एक पंचायत का आयोजन किया गया था इस पंचायत में मुसल्मानों के परती किस कदर नफरत परोसी गई ये आप भी देख सकते हैं तो इनकी बैट सुन लीजिए जिस तरीके से ही कह रहे हैं कि आत्म रक्षा के लिए अब आपको हत्यार उठाने पड़ेंगे आपको लोहा खरीदना पड़ेगा आप अंदाज लगा सकते हैं कि किस तरीके के हालात है और ये पहला मामला नहीं है इससे पहले भी धर्म संसत करकर जो मायनोर्टी है चाहे क्रिश्चन हो मुसल्मान हो उनके खिलाफ लगातार प्रोपेगेंडा और नफरत भरी बयानबाजी होती रही है लेकिन उन आरोप्यों के खिलाफ गिरफतारी नहीं होती है बलकि जो उन आरोप्यों को उनकी वीडियो को देश के सामने लाता है उसकी गिरफतारी हो जाती है मुहमद जुबेर गिरफतार है ये देखिए सत्य परकास भारती है उन्होंने ट्विट किया है सबजी खरीद ने गये मुस्लिम योग को पुलिस ने उठा कर गो तसकरी का आरोप बता कर किया एंकाउंटर यूपी के कानपुर देहाद के घाटमपुर शेत्र के नोवस्ता पूरवी में दिल साथ तीन जुलाई साम साथ बजे सबजी लेने निकला था आरोप है कि थानेदार ने परमोशन पाने के लिए एंकाउंटर कर दिया है आप समझे के मुसलमानों के लिए कितना दुस्वार हो गया है उत्तर परदेखास कर बीजेपी सासित राज्यों में कोई भी आता है परमोशन के लिए लोग एंकाउंटर कर दे रहे हैं अब क्या इ नहीं होगी देखते हैं देखिया इनकी बाइट सुन लीजिए जो जिनका वो लड़का था कि वह किस तरीके से अपना दर्द बियान कर रही है तो सुना आपने अब आते हैं अगली खबर पर अगली खबर है बिहार से फारुक आलम ने ट्विट किया रोते बिलखते मस्जिद के इमाम साहब को सुनिये नितीश कुमार बाबू इनका आरोप है कि मस्जिद में नमाज पढ़ने पर इनको मारा पिटा गया ये बता रहे हैं कि पूरी बस्ती को उपदर्वियों ने खाली करवा दिया है पिछले 20 दिनों से मस्जिद में नमाज बंद है परसासन के कहने पर जब ये नमाज पढ़ने गये तो वहाँ इनके साथ मार पिट हुई इन्हें धक्का मार कर भगा दिया गया मामला अलग-अलग समुदाय के दो परिवार के बीच का था जिसमें एक युवक की मोत हुई लेकिन देसत ऐसी की पूरा मुस्लिम समाज गाउं खाली करने को मजबूर है जानकारी के मुताबिक पूरा मामला बियार धरबंगा के घंसियामपुर बधिया टोला का जहां अलग-अलग समुदाय के दो परिवार के बीच मार पिट हुई जिसमें एक बीस वर्सिय धर्म साहु की मोत हो गई मोत की खबर के बाद उबदरवियों के बीच खूब उबदर मचाया और पूरे मुस्लिम समुदाय को गाउं खाली करना पड़ा तो आप अंदाज लगा सकते हैं आज हालात इतने बुरे हैं कि अगर दो परिवारों में दो दोस्तों में भी लड़ाई हो जाती है तो उसको हिंदु मुस्लिम बना कर पूरे मुस्लिम समाज को टारगेट किया जाता है और ये जो खबर है पूरे गाउं को खाली करा लिया गया है आप अंदाज लगा सकते हैं और महीं दूसरी तरफ ये देखे शूरज कुमार बोध ने ट्वीट किया है तिलंगाने के संगा रेड़ी में के स्वीवक को कती तूची जाती के लोगों ने उसके घर से घसीट कर बेहद निर्देयाते से मारा पिटा जाती सूचक गालिया दी देज भर में स्वीट समुदाई के साथ कुरूरता की जा रही है इसे रोकना होगा ये बरदास्त के परे हैं तो वीडियो में आप देख सकते हैं कि किस तरीके से एक एस्वीवक को मारा जा रहा है ये पहला मामला नहीं है कल हमने आपको दिखाया था किस तरीके से गाजीपूर में एक महिला को 20 सड़क पर एक युवक मार रहा था उससे पहले मद्य परदेश के गुना में एक आदिवासी महिला को जिंदा जला दिया जाता है और ये देखिए जिस गो तसकरी के नाम पर एक मुस्लिम युवक का इंकाउंटर कर दिया जाता है क्योंकि पुलिस वाले को परमोशन चाहिए था वहीं गो साला की जो हाला थे वो आप देख सकते है मुहमत तन्वीर है ट्वीट किया है उत्तर परदेश में गोहत्या पाप माना जाता है तो ये क्या है जिस गाई के नाम पर हजारों मुसल्मानों की सरकारी लिंचिंग होती है उस गाई को माता मानने वाले लोग गाई को तड़पा तड़पा के मार रहे है ये गोशाला का वीडियो है जहां पर हालात इतने बुरे हैं कि वो बिमार हैं लेकिन उनकी देखबाल के लिए कोई नहीं है जबकि गोष आला के नाम पर budget भी पेस्ट किया जाता है और तमाम तरीके से उनको ऐलोट किया जाता है लेकिन वो पेसा कहां जाता है, कौन खाता है उसका कोई अता पता नहीं है और गोसाला की जो हालत है वो आप देख सकते हैं इसमें तस्वीर में अब देखिए दूसरी बड़ी खबर है संबल पुलिस ने नोनवेज होटल के मालिक तालिप को ग्रफतार किया अतालिप पर आरोफ है कि उन्होंने मूर्ती छपे हुए अकबार पर नोनवेज बेचा एक अकबार था जिसमें एडवर्टीजमेंट था जिसमें कुछ देवी देवताव की फोटो थी अब वो अकबार पर किसी दुकंदार ने संबल में उस पे नोनवेज बेच दिया तो ए इदर उदर ही पड़ा रहता है हमने देखा है कि सड़कों पर लोग उस से कुछ भी गंदगी साफ करकर फेक देते हैं लेकिन उनके खिलाफ एफाहर नहीं होगी अगर कोई मुसलिम उसको अपने कारोबार में इस्तेमाल कर लेता है इस पर नोनवेज बेच बेच देता है तो उसको गिरफतार कर लिया जाता है तो ऐसे हालात हैं और यह देखिए सबसे बड़ी ख़बर लंदन में मोधी और आरेसेस के खिलाफ एक बड़ा मार्च हुआ है यह वीडियो आप देखिए किस तरीके से वहाँ पर लाखों लोग सड़कों पर उतरे हैं और मोधी और आरेसेस के खिलाफ नारे बाजी कर रहे हैं और नारे लगा रहे हैं कि हिंदुतु वादी से हिंदुतु से भारत को बचाना होगा और यह सारे नाराई हैं जो खासकर जो भारत के लोग बाहर रहते हैं वोनों लोगों ने यह मार्च निकाला है तो आप समझ सकते हैं कि बा पर लोगों को मारा जा रहा है तो वहां पर रहना कितना मुश्किल है और अब ये खबर देखिए बंगाल में मालदा में एक मुस्लिम यूग को किस तरीके से नंगा करके ये लोग मार रहे हैं तो आप समझे किस तरीके के हाला थे लिंचिंग अभी भी लगातार लुकने का नाम नहीं ले रही है वही कल लिंचिंग से याद आया कल तिलंगाना में नरंद्र मोदी की एक रेली थी उस रेली में उस जन सवा में एक आदमी की लिंचिंग होती है वो बच जाता है लेकिन जो उनके समर्थक थे वो उसी जन सवा में उसी रेली में उस पर तूट हैं किस तरीके से वो वीडियो भी दिखाऊंगा लेकिन ये समझे के एक जो फजर अली मुस्लिम था उसको मालदा बंगाल में कुछ हिंदुत वादी जो मानसिक्ता के लोग हैं जो कट्टर वादी लोग हैं वो किस तरीके से नंगा करकर इनको मार रहे हैं ये देखिए संदी सारा लोगों पर मामला दर्ज किया है इससे पहले भी मद्य परदेश को शर्मशार करने वाली ऐसी तस्वीर है आ चुकी है गुना की तस्वीर आपको याद होगी जहां पर एक आदिवासी महीला को जिंदा जलाने की कोशिश की जाती है लेकिन वो बदकिसमती से बच जात तो देखा आपने ये कल नरेंद्र मोदी की रेली की तस्वीर है जहां पर उनके समर्थच एक सक्सपर तूट पड़ते हैं और उसको किस तरीके से मार रहे हैं आप अंदाजा लगा सकते हैं 2014 से जो लिंचिंग का सिलसला सुरू हुआ था वो अभी तक जारी है और अब तो खुद परदान मंतरी मोदी की रेली में लिंचिंग होने लगी हैं लेकिन नरेंद्र मोदी इस चीज पर बोलने को तयार नहीं हैं तो आप अंदाजा लगा सकते हैं किस के इसारे पर और किस लिए किसको फायदा पुचाने के लिए ये सारी चीजे हो रही हैं इन सारी खबरों पर आपकी क्या राय है आप अपनी राज जरूर दीजे शुक्रिया